आपकी दुकान स्टोर में रखे सामान का पूरा खाता तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजारों की चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहाँ पे कृषि फसल बाजार का अपडेट। जानेंगे कि आज सोमवार के दिन हफ्ते के पहले कारोबारी दिन कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है, शाम के कारोबारी सत्र में किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी बनती नजर आ रही है और उन पर एक्सपर्ट्स की क्या राय है, एक्सपर्ट्स क्या बता रहे हैं, क्या फंडामेंटल्स कहते हैं, क्या टेक्निकल बेसिस कहते हैं, क्या टेक्निकल चार्ट्स कहते हैं और आगे जाके कैसे कारोबार देखने को मिल सकेगा, इस पर जान इसको जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन अपना कमोडिटी बाजार का अपडेट शुरू करने से पहले बता दूं, जैसे जैसे भारत में ओमिक्रॉन पैर पसारता नजर आ रहा है, लोगों में, दुकानदारों में, व्यापारियों में चिंता का माहौल भी देखने को मिल रहा है। उन्हें डर है कि कहीं ओमिक्रॉन की वजह से पहले की तरह लॉकडाउन ना लग जाए और उनकी दुकानों पे शटर ना लग जाए एक बार फिर से। तो अगर ऐसे में आपको भी यही चिंता सता रही है और आप भी एक व्यापारी हैं, एक कारोबारी हैं, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आ गई है मार्केट में Mybigbliss app. App की स्पेलिंग है M Y my B I G B L I double S, my big bliss. My big bliss एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है जिस पर आप बिना एक रुपया खर्च करे अपना कुछ भी सामान बेच सकते हैं। चाहे आप फल बेचते हैं ठेले पे, सब्जी बेचते हैं, चाहे आपका कपड़ों का कारोबार है, मोबाइल फ़ोन्स बेचते हैं या फिर ग्रोसरी आइटम बेचते हैं, आप इस ऐप पर अपना कुछ भी सामान बेच सकते हैं। करना छोटा सा ये काम होगा, फ़ोन उठाना है, प्ले स्टोर पर जाकर माई बिग ब्लिस ऐप को डाउनलोड कर लेना है और फिर उसके बाद उस पर अपना स्टोर बनाना है। जो भी सामान आप बेचना चाहते हैं उसका आप कुछ भी स्टोर बना सकते हैं, कुछ भी नाम दे सकते हैं। प्रोडक्ट्स लाइव करने हैं अपने, जब आपका स्टोर लाइव हो जाएगा आपके पास ऑर्डर्स आने शुरू हो जाएंगे। इसके लिए आपको कोई कंपनी रजिस्टर नहीं करनी और ये जो पूरा प्रोसेस है इसमें आपको एक रुपया खर्च नहीं करना पड़ेगा। ऐप भी बिल्कुल मुफ्त है और अपना स्टोर का रजिस्ट्रेशन भी करना बिल्कुल मुफ्त ही है। तो तुरंत डाउनलोड करें माई बिग ब्लिस ऐप और अपनी सेल को सुरक्षित रखें। इसी के साथ शुरुआत कर लेते हैं शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों के वायदा बाजार की। सबसे पहले शुरुआत करूंगा मैं यहाँ पे कैस्टर सीड से। तो हम देख रहे हैं कि आज कैस्टर सीड की कीमतों में हफ्ते के पहले कारोबार दिन शाम के कारोबारी सत्र में कुछ नरमी के साथ ट्रेड दर्ज किया जा रहा है। हम देख रहे हैं कि कैस्टर सीड का जनवरी वायदा अट्ठावन पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। लगभग दो फीसदी की गिरावट कैस्टर सीड में देखने को मिल रही है। हम देख रहे हैं कि आज शाम के कारोबारी सत्र में कैस्टर सीड का वायदा बाजार लगभग दो फीसदी की गिरावट के साथ, दो फीसदी की करेक्शन के साथ ट्रेड करता नजर आ रहा है। सुबह के कारोबारी सत्र में कैस्टर सीड 5900 के लेवल्स पर ट्रेड करता नजर आ रहा था। वहीं इस वक्त देख रहे हैं कि 5800 के लेवल्स पर यानी अट्ठावन सौ के घरों में ट्रेड करता नजर आ रहा है। दरअसल जो यील्ड है, जो उपज है कैस्टर की, उसमें थोड़ा इजाफा देखने को मिला है, क्योंकि जो कैस्टर की कीमतें हैं पिछले साल के मुकाबले इस बार थोड़ी कुछ सुधरी हैं। दूसरा, चाइना की तरफ से जो पोर्ट्स थे वो तो बंद किए जा चुके हैं ज़्यादातर, तो चाइना की तरफ से कैस्टर की जो मांग थी, भारतीय कैस्टर की जो मांग हमने साल 2020 में आती देखी थी, वो इस बार नहीं देखने को मिली। तीसरा, जो एक्सपोर्ट डिमांड है बाकी देशों में भी कैस्टर की, वो भी कुछ ज़्यादा देखने को नहीं मिल रही है। और जो घरेलू डिमांड है, जो डोमेस्टिक लेवल पर जो कैस्टर सीड की जो डिमांड आनी चाहिए थी, उसमें भी कुछ खास इजाफा देखने को नहीं मिल रहा है, जिसकी वजह से कैस्टर सीड की जो कीमतें हैं वो एक सीमित दायरे में या फिर यूँ भी कह सकते हैं नरमी के साथ ट्रेड करती नज़र आ रही हैं। जानकारें अभी ऐसी अटकलें भी लगा रहे हैं कि कैस्टर सीड का वायदा बाजार आगे जाके सत्तावन सौ छप्पन सौ तक भी नीचे लुढ़कता नजर आ सकता है। तो कैस्टर सीड में अभी कुछ और गिरावट देखने को मिल सकती है। तो यहीं से बात करें अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल का जनवरी वायदा देख रहे हैं कि 2931 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 2960 का ही लगा चुका है, डेढ़ फीसदी की तेजी है। हमने बीते कारोबारी सप्ताह के आखिरी कारोबारी दिन देख लिया था कि बिनौला खल 2900 के पार निकला था, 2900 का लेवल टच किया था। बाजार की जानकार रूपा मेहता आप सबको Market Times TV के माध्यम से जो बिनौला खल का लेवल दे रही थी 2900 का, वो अचीव हो चुका न, अचीव हो चुका है, टारगेट पूरा हिट होता नजर आया है। अब उनके अनुसार बिनौला खल आगे 3050 का स्तर दिखा सकता है। <laughs> बिनौला खल के जो फंडामेंटल्स है ओवरऑल मजबूत ही है, तेजी की ही ओर है। कपास बीज यानी कि जो बिनौला खल है, कपास से खली का जो बीज है उसकी थोड़ी मार्केट में कमी देखने को मिली है। दूसरा, जो दूध उत्पादन है उसमें थोड़ी कमी देखने को मिली है, क्योंकि हम देखते हैं कि पशुओं के लिए जो चारा खिलाया जाता है, हरा चारा और सूखा चारा, उसकी जो कीमतें हैं उनमें थोड़ी बढ़ोतरी देखने को मिली थी बीच में, जिसकी वजह से खरीद फरोख्त हरे चारे की और सूखे चारे की डेयरी और पोल्ट्री इंडस्ट्री की तरफ से थोड़ी कम देखी गई। वहीं पे इसी का असर दूध के प्रोडक्शन पर भी पड़ा, दूध का उत्पादन भी कम रहा, क्योंकि जब चारा कम खिलाया जाएगा जो वो फिर जो पशु होंगे वो भी कम ही दूध देंगे। जब पशुओं में दूध कम दिया गया तो हमने देखा कि जो दूध उत्पादन है वो भी कम ही देखने को मिल रहा है, जिसका असर डेयरी और पोल्ट्री उद्योग पर पड़ता नजर आया।
अब बिनौला खली एकमात्र ऐसा खाद्य पदार्थ है जो पशुओं में दूध के फैट की मात्रा को और दूध की मात्रा को बढ़ा सकता है। बाकी खलों में तो प्रोटीन होता है, लेकिन इसमें फैट बढ़ाने की और दूध की मात्रा बढ़ाने की क्षमता होती है। इसलिए बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल मांग है वो ज़्यादा रहती है बाकी खलों के मुकाबले। बाकी खल भी खिलाए जाते हैं, लेकिन बिनौला खल की ज़्यादा पूछताछ रहती है, जिसकी वजह से बिनौला खल की आगे जाके एक इंडस्ट्रियल डिमांड भी निकल सकती है। दूसरा, जो कॉटन है, कपास की कीमतों में हमने बढ़त बनते हुए देखी है। सीसीआई भी जो देश में अनुमान लगा रहे हैं कि इस बार लगभग साल 2020-21 का जो कॉटन उत्पादन का जो अनुमान है, जो चौथा एस्टिमेशन निकल के सामने आया है, वो भी लगभग तीन सौ तिरपन लाख गांठ का ही निकल के सामने आया है। <laughs> तो कॉटन की कीमतों में तेजी का असर भी बिनौला खल की कीमतों पर यानी कपास खली पर कहीं ना कहीं पड़ता नजर आता रहेगा। इंडस्ट्रियल डिमांड भी बिनौला खल की देखने को मिलती रहेगी। पाउडर्ड मिल्क की भी कीमतें बढ़ी हैं, जिसका असर हम कहीं ना कहीं बिनौला खल की कीमतों पर ज़रूर पड़ता हुआ देखेंगे, तो जिसकी वजह से बिनौला खल की कीमतों में आगे जाके तेज़ी देखने को मिल सकती। इमीडिएट तौर पर बिनौला खल लगभग 3050 तक का लेवल दिखाने की ताकत रखता है। और साल 2022 में हमारे जो जानकार, हमारे हमारे जो एक्सपर्ट हैं, केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया, उनका कहना है कि साल 2022 में बिनौला खल 4000 तक का भी लेवल दिखाने की ताकत रखता है। तो बिनौला खल में ओवरऑल रुझान आने वाले दिनों में तेजी का ही रहेगा। तो चाहे हाजिर कारोबारी हैं या फिर वायदा के, दोनों ही बिनौला खल में लंबी अवधि में तेजी की स्ट्रेटजी बनाकर चल सकते हैं। एक्सपर्ट्स का अभी यही मानना है। बात करें यहाँ से अगर हम मसालों में धनिए की, तो धनिए का जनवरी वायदा देख रहे हैं कि 8550 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 8608 का हाई लगा चुका है। देख रहे हैं कि धनिए की कीमतों में इस बार हल्की नरमी देखने को मिली है। दरअसल धनिए के साथ साथ जीरे और हल्दी की कीमतों में भी एक पुल बैक बनता नजर आया है। जीरे की बात करूं तो जीरे का जनवरी वायदा सोलह एक सौ चालीस पर है और टर्मेरिक की भी जो प्राइसेज हैं वो भी नौ हज़ार चौवन पर ट्रेड करती नज़र आ रही है, पौने एक फीसदी की हल्की सी बढ़त है। हम देख रहे हैं कि मसालों में चाहे जीरा हो, हल्दी हो, चाहे धनिया हो, तीनों ही मसाले इस कारोबारी सप्ताह कहीं ना कहीं एक नरमी के साथ ट्रेड करते नजर आए थे और हो सकता है कि ये जो अभी कमज़ोरी है मसालों में अभी कुछ दिनों तक और जारी रहे। हालांकि जनवरी के महीने में देखेंगे कि यूरोपियन कंट्री से यानी कि यूरोपियन देशों से मसालों की मांग निकल सकती है, क्योंकि रमज़ान का महीना शुरू हो जाएगा। रमज़ान के लिए भारतीय मसालों की जो निर्यात मांग है वो उठती नज़र आ सकती है। तो तब हम देखेंगे कि धनिया, जीरा और हल्दी की, की जो कीमतें हैं उनमें कुछ बढ़त बनती ज़रूर नज़र आएगी, खास करके धनिया और जीरे की, क्योंकि भारतीय धनिया और भारतीय जीरे की पूछ परख इस बार थोड़ी ज़्यादा देखने को मिल सकती है। धनिया का इस बार प्रोडक्शन भी कम है, अगर निर्यात मांग भी अच्छी रहती है तो धनिया की कीमतों को पंख लगते नजर आ सकते हैं। तो केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक 2022 में धनिया बारह हज़ार का लेवल दिखलाता नज़र आ सकता है, वहीं जीरा इक्कीस हज़ार तक जाता नज़र आ सकता है। तो नए साल में देखेंगे कि जनवरी के मध्य तक या जनवरी के अंत होते होते काफ़ी अच्छी तेज़ी मसालों में बनती नज़र आएगी, तो हाजिर कारोबारी भी इस तेज़ी के लिए तैयार रह सकते हैं। दूसरा, मार्च में होली आ जाएगी, होली पे भी मसालों की डिमांड निकलेगी, तो रमज़ान का महीना और होली का महीना काफ़ी अच्छा तेज़ी भरा रहने वाला है मसालों के लिए। मसाले के बाद बात करें यहाँ से अगर अब ग्वार की, तो ग्वार में देख रहे हैं कि हम यहाँ पे ग्वार गम का जनवरी वायदा दस हज़ार नौ सौ चौरासी पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है, ग्यारह हज़ार उनहत्तर का हाई लगा चुका है, आधे फीसदी की करेक्शन है। ग्वार सीड का जनवरी वायदा छः हज़ार पचानवे पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, इकसठ सौ पैंतीस का हाई लगा चुका है। हम देख रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड में ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली बनती नजर आई है। दरअसल ग्वार के जो प्राइसेज हैं वो भी crude की कीमतों में मंदी तेजी पर डिपेंड कर रहे हैं कि आ, कच्चे तेल का बाजार कैसा देखने को मिल रहा है। जिस दिन नरमी आती है तो उसका असर ग्वार गम की कीमतों पर भी पड़ता नजर आता है। वहीं से बात करें अगर अब आगे की, तो आगे ग्वार में देख रहे हैं कि फंडामेंटल्स तो मजबूत ही हैं ग्वार के, क्योंकि इस बार प्रोडक्शन कम बताया जा रहा है कि इस बार ग्वार का जो प्रोडक्शन है वो कम रह सकता है। और दूसरा जो एक्सपोर्ट डिमांड है उसमें थोड़ी बहुत हल्की फुल्की तेज़ी बनती नज़र आ सकती है। तो अभी हाल फिलहाल में ये रुझान देखने को मिल रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी देख रहे हैं कि ग्वार की जो कीमतें हैं उनमें एक नरमी रुख का रुख देखने को मिल रहा है। तो अभी सवाल उठता ही है ऐसा क्यों हो रहा है। दरअसल भारत में अभी जो ग्वार सीड जो बाज़ारों में आ रहा है वो फसल काफ़ी दागी है, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि ग्वार की कीमतों में एक नरमी वाला रुझान देखने को मिल रहा है। दागी माल की वजह से इसकी पूछ परख थोड़ी कम देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों में अभी एक नरमी वाला रुझान देखने को मिल रहा है। वहीं ग्वार सीड पर हमारे जो एक्सपर्ट है मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सचदेवा का कहना है कि ग्वार सीड में अगर ग्वार सीड अट्ठावन सौ का स्तर होल्ड कर पाता है तो उसमें निचले स्तर पर खरीदारी करके चला जा सकता है। दो हफ्तों के अंदर अंदर ग्वार सीड चौंसठ सौ के स्तर दिखा सकता है, ऐसा मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सचदेवा का मानना है। यहीं से बात करें अगर अब soyabean की, तो soyabean का देख रहे हैं कि हम इस समय जो कारोबार करता नजर आ रहा है, soyabean का जनवरी वायदा तिरसठ सौ के लेवल्स पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, तिरसठ सौ बीस का हाई लगा चुका है। हम देख रहे हैं कि शाम के कारोबारी सत्र में soyabean का वायदा बाजार हफ्ते के पहले कारोबारी दिन तिरसठ सौ के ऊपर एक बार फिर से निकला है। ये वही लेवल है तिरसठ सौ बीस का जो हमने शुक्रवार के दिन बीते कारोबारी सप्ताह जिस पर ट्रेडिंग होते हुए देखी थी। बीते कारोबारी सप्ताह शुक्रवार को हमने soyabean को तिरसठ सौ के पार निकलते हुए देखा था। दरअसल सोयाबीन में देख रहे हैं कि निचले स्तर से खरीदारी देखने को मिल रही है, कुछ सपोर्ट मिलता नजर आ रहा है। लेकिन ओवरऑल खाद्य तेलों की बात की जाए तो अभी आगे जैसे चुनाव हैं, पाँच मुख्य उत्पादक मुख्य राज्यों में, बड़े-बड़े राज्यों में आगे चुनाव आने वाले हैं, जिसके मद्देनज़र जो सरकार है, सरकार की पूरी की पूरी कोशिश रहेगी कि आम उपभोक्ताओं को खाद्य तेलों की जो कीमतें हैं उनमें नियंत्रण करके दिया जा सके, खाद्य तेलों की कीमतों को काबू में किया जा सके, जिसकी वजह से हम देखेंगे कि खाद्य तेलों में अभी जो नरमी वाला रुझान है चुनाव तक ऐसे ही बना रहेगा, क्योंकि अगर ऐसे में खाद्य तेलों की कीमतें बढ़ती हैं तो वो सरकार के लिए काफ़ी नुकसान भरा रह सकता है और सियासत हाथ से छीन भी सकती है। छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर भी हो हो जाता है, क्योंकि हमने भी इससे पहले देखा है कि कई बार जब सरकारें थी प्याज की कीमतों की वजह से भी गिरती नजर आई थी, तो ये तो सिर्फ खाद्य तेल ही है जिसकी वजह से आगे एक सरकार को नुकसान हो सकता है। इसलिए सरकार की पूरी पूरी कोशिश रहेगी कि खाद्य तेलों की कीमतों को काबू में करके रखें। यहीं से बात करें अगर सोयाबीन की, तो सोयाबीन की आवकें एक बार फिर से मंडियों के अंदर कम देखने को मिली हैं, जिसकी वजह से सोयाबीन दाना और लूज की कीमतों में बढ़त देखने को मिली थी बीते कारोबारी सप्ताह। और इस कारोबारी सप्ताह की बात करें तो निचले स्तर से फिर से खरीदारी लौटी है। हालाँकि इस बात को भी नहीं भूलना चाहिए कि आगे चुनाव है, और दूसरा पोल्ट्री जगत से खबर निकल के सामने आई थी कि वहाँ पर मुर्गियों में बर्ड फ्लू देखने को मिला है, जिसकी असर अगर बर्ड फ्लू के जो केसेस हैं ज़्यादा निकलते हैं तो हो सकता है कि पोल्ट्री से सोयाबीन की जो डिमांड है वो भी थोड़ी कम हो जाए, जिसकी वजह से सोयाबीन की कीमतों में नरमी देखने को मिल सकती है। हालाँकि किसानों ने एक बार फिर से अपनी सोयाबीन को रोक कर चलना शुरू कर दिया है, क्योंकि विदेशों में भी हमने देखा है कि विदेशों में तेल तिलहन के भाव में तेज़ी देखने को मिली थी। मलेशिया एक्सचेंज, शिकागो एक्सचेंज, उनमें तेज़ी दर्ज की गई थी, जिसकी वजह से अब किसानों ने भी सोयाबीन को होल्ड करके यानी कि एक बार फिर से रोक कर, कर रोक कर चलना शुरू कर दिया है, स्टॉक करना शुरू कर दिया है। किसानों को अभी भी उम्मीद है कि सोयाबीन एक बार फिर से तेज़ी की ओर जाती हुई नज़र आ सकती है। वहीं बाजार के जानकार केडिया एडवाइजरी के director Ajay Kedia long term में सोयाबीन की कीमतों में पॉजिटिव ही है। उनके मुताबिक लंबी अवधि में जनवरी फरवरी में सोयाबीन की कीमतों में और बढ़त बनती नजर आ सकती है। यही आने वाले कुछ दिनों की बात करें जाए तो उनके मुताबिक सोयाबीन नीचे में अट्ठावन सौ से नीचे जाती नहीं गिरती है और ऊपर में चौंसठ सौ से ऊपर जाती नहीं जाती है। तो यानी कि अट्ठावन सौ से लेकर चौंसठ सौ का एक सीमित दायरा भी हाल फिलहाल में सोयाबीन की कीमतों में बनता दिखाई देता रहेगा। वहीं किसानों ने अभी अपनी सोयाबीन को स्टॉक करके चलना शुरू कर दिया है। सवाल ले लेते हैं अपने दर्शकों के, कुछ सवाल आ रहे हैं।
रोहित राठौड़ जी हैं, तिल के बारे में पूछ रहे हैं, तिल के बारे में बताएं जी। तिल की कीमतों में तेजी देखने को मिलेगी। मकर संक्रांति पर आपको तिल के दोगुने भाव तक देखने देने पड़ सकते हैं, क्योंकि तिल का उत्पादन इस बार भारत में कम बताया जा रहा है। हमने तिल की वीडियो भी अपलोड करी जिसमें हमने बताया है कि तिल का उत्पादन किस राज्य में कितना रह सकता है, कीमतें क्या रह सकती हैं, तो आप हमारी वो वीडियो जाकर देख सकते हैं। हमने अभी हाल ही में अपनी वीडियो वो तिल के बारे में अपलोड करी है। मविया अंसारी जी हैं, बिनौला खल में मंदी कब आएगी? जी बिनौला खल में अभी कुछ दिन पहले मंदी ही आई थी, जब सेबी ने वायदा में बैन लगाया था सात कम्युनिटीज़ के ऊपर, सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ तक नीचे कीमतें गई थी, तब आप बिनौला खल में खरीदारी करके चल सकते थे। अब भी मान के चले कि बिनौला खल में इतनी गिरावट देखने को नहीं मिलेगी, सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ तक अगर ज़्यादा ही मुनाफा वसूली हुई तो जाके कीमतें गिर जाएंगी, अदरवाइज इससे नीचे कीमतें अब जाती हुई नहीं गिरेंगी, कीमतें अब बढ़ती हुई ही नज़र आएंगी। 2022 में बिनौला खल चार हज़ार अड़तीस सौ तक जाता नज़र आ सकता है। विशाल जी हैं, कॉटन के बारे में पूछना चाह रहे हैं। विशाल जी, कॉटन की कीमतों में तेजी का ही रुझान है। अभी ओमिक्रॉन जैसे पैर पसारता नजर आ रहा है, हालांकि इसकी वजह से थोड़ी डिमांड इंपैक्ट हुई है, क्योंकि जिस दिन ओमिक्रॉन के केस ज़्यादा बढ़ जाते हैं उस दिन मार्केट में ऐसी बातें होनी चालू हो जाती हैं कि लॉकडाउन लगेगा लगेगा लगेगा। हालांकि सरकार ने अभी तक ऐसा कोई फैसला नहीं लिया है, ना ही इतने इसके व्यापक केसेस देखने को मिले हैं, ना ही इतनी डेथ्स अभी तक यानी कि मौतें इसके थ्रू देखने को मिली हैं। और जो डिमांड है, डोमेस्टिक डिमांड कॉटन की, वो भी अच्छी खासी है। दूसरा, हमने कॉटन की खरीद भी MSP पर इस बार काफ़ी अच्छी होती हुई देखी है। तेलंगाना में काफ़ी अच्छी खरीद हुई है, जबकि जो मुख्य उत्पादक राज्य है महाराष्ट्र, कॉटन का महाराष्ट्र और गुजरात, वहाँ पर MSP पर इतनी खरीद नहीं देखने को मिली है जितनी इस बार तेलंगाना में देखने को मिली है। और दूसरा, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भारतीय कॉटन की मांग काफ़ी अच्छी खासी है, तो आने वाले दिनों में भी कॉटन की कीमतों में तेजी यूं ही जारी रहेगी और साल 2022 में कॉटन काफ़ी अच्छा शानदार रिटर्न देती नज़र आ सकती है। तो कॉटन की कीमतों में ओवरऑल तेजी का ही रुझान है। वहीं साल 2020-21 में जो अभी तक अनुमान लगाया गया है कॉटन की गांठों का, वो लगभग तीन सौ तिरपन लाख गांठ का लगाया गया है। तो कॉटन की कीमतों में ओवरऑल रुझान तेजी वाला ही रहने वाला है। तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा कारोबार करता नजर आ रहा है और उस पर जानकारों की क्या राय है, जानकार क्या बता रहे हैं, आगे जाके किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल सकती है। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।